Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो कैसे हो यार आप सभी लोग, अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं? दसवीं वालों बोर्ड एग्जामिनेशन देखो day by day it is coming very near, बहुत नजदीक आ रहा है। तो यार अब समय आ चुका है, अब आप अपनी पढ़ाई एकदम स्पीड बढ़ा लो यार। मतलब जो फिफ्थ गियर होता है ना, अब तीसरे पे चला रहे थे, चौथे पे चला रहे थे, पांचवा गियर डाली दो। स्पोर्ट्स बाइक में होता है ना पांचवा गियर, डाल दो पांचवा गियर और रफ्तार से बढ़ने दो आगे। और फिर देखो जो आपने सपना देखा था, जो आपने गोल बनाया था आपके 90-95% का, कैसे नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। तो चलिए आज फिर से एक बेहतरीन वीडियो लेकर आ गया हूं जिसमें हम साइंस पढ़ने वाले हैं आज। और टेंथ स्टैंडर्ड के बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि एक बार वैसे भी पूरा सिलेबस हमारा कंप्लीट है, ऑल सब्जेक्ट्स, मैथ्स साइंस पूरा, एसएसटी सोशल स्टडीज पूरा, इंग्लिश ग्रामर पूरा, हिंदी और मराठी के कुछ ग्रामर के पार्ट्स जो एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो सभी के वीडियोस अवेलेबल है हमारे चैनल पे। एग्जाम में पेपर कैसे लिखते हैं, फिर बोर्ड एग्जाम में आंसर शीट में कैसे लिखा था, ऐसे आप सर्च करोगे हमारे चैनल पे पूरे वीडियोस की भरमार पड़ी हुई है। मतलब कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। ये दूसरा बैच हमारा चल रहा है और दूसरा बैच में भी आप देखोगे तो हमारा यहाँ पे साइंस टू का सब्जेक्ट आज लेके आए और पांचवा चैप्टर आज पढ़ने जा रहे हैं। मतलब 50% आज के दिन कंप्लीट हो जाएगा, सिर्फ पांच चैप्टर साइंस टू में बचेंगे। मैथ्स ऑलमोस्ट सेकंड बैच भी कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। तो बचेगा साइंस, फटाफट कर देंगे जैसे मैंने आपसे वादा किया है। ये दिसंबर हो जाएगा, जनवरी मिडल के आसपास से आपको वन शॉट रिवीजन और वन शॉट एलएमआर सीरीज आपका फेवरेट जो पिछले साल किया था वो सभी चीज मिलने लगेंगे। तो आपको चिंता की कोई जरूरत ही नहीं है, टेंशन बिल्कुल लेना ही नहीं है, बस अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो, हर चीज आपको मिलते रहेंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे। आज एक नया चैप्टर साइंस टू का Towards Green Energy शुरुआत करने जा रहे हैं, पहला लेक्चर होगा, तो जरूर से देखना वीडियो को ध्यान से पूरा एंड तक। साथ ही में Instagram पे और टेलीग्राम पे जुड़ लो, हमारे साथ ज्वाइन हो जाओ यार, क्योंकि वहां पे बहुत सारी चीजें आपको पता चलती है Instagram पे, और टेलीग्राम हमारा बहुत इंपॉर्टेंट होता है पीडीएफ के लिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए। और साथ ही में हमने एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया jrtutorials का, आपका अपना खुद का एप्लीकेशन jrtutorials का। अभी कंटेंट इसके ऊपर बन रहे हैं, लेकिन टाइम लगेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा, बहुत जल्दी अनाउंसमेंट हो जाएगा। लेकिन आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रख लो, अपनी पावर दिखाओ यार, जेआर फैमिली की पावर दिखाओ। तो jrtutorials ऐप को जितना हो सके डाउनलोड कर लेना, अच्छे अच्छे रिव्यूज और रेटिंग जरूर देना। चलिए कीप वॉचिंग कीप स्टडिंग, अच्छे से शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहले हम बात करेंगे एनर्जी के बारे में। देखो ये चैप्टर का नाम है Towards Green Energy. इसका मतलब क्या होता है सभी सोचा है हमको? ये चैप्टर क्या बोल रहा है? Towards green energy. अब ग्रीन एनर्जी का मतलब क्या होता है ये जानेंगे, लेकिन ग्रीन एनर्जी के पहले एनर्जी क्या होता है वो जानते हैं, उसका यूज क्या होता है वो जानते हैं, करेक्ट। अब देखो एनर्जी एक वर्ड ऐसा है जो डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर बोला जाए तो energy is nothing but the capacity to do work. Energy क्या होती है? Energy is the capacity to do work. कोई भी काम करने के लिए जो चीज चाहिए उसको बोलते हैं एनर्जी। जैसे मैं अगर बोल रहा हूं, समझ लो मैंने तीन दिन से खाना नहीं खाया, दो दिन से खाना नहीं खाया, तो मैं क्या इतनी एनर्जी के साथ बोल पाऊंगा? बिल्कुल नहीं। अरे मैं आपको एक चीज बताता हूं, आज अभी शाम का टाइम है, अभी भी थोड़ा सा एनर्जी बचा है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि शाम होते होते, रात होते होते मेरी एनर्जी लेवल इतनी कम हो जाती है, क्योंकि सुबह से वीडियो बन रहे होते हैं कंटिन्यूअसली, सुबह से चार चार पांच पांच लेक्चर वीडियोस रिकॉर्ड करना, पहले समझना, उसको फिर कैसे लिखना, इसको एक तरीके से डिजाइन करना, पीपीटी रेडी करना, ऐसे बहुत सारी ऐसी चीजें होती है ना, तो ना शाम तक बैटरी डाउन हो जाती है, ठीक है, समझ रहे हो मेरा फीलिंग। तो ना एनर्जी लेवल कम हो जाता है, तो एनर्जी लेवल कम हो जाता है तो मतलब जितना मेरा वर्क है, मतलब बोलने वाला जो वर्क है वो कम हो जाएगा। सेम उसी प्रकार जब हम लोग क्रिकेट मैच खेलते हैं तो यार जब स्टार्टिंग में एकदम नए नए फ्रेश होते हैं ना तो एकदम बहुत छक्का चौका मारते हैं, लेकिन जब तीन चार मैच खेल लेते थक जाते हैं ना, तो यार एनर्जी कम हो जाती है ना, तो क्या करते हैं हमारा छक्का और चौका मारने की जो कैपेबिलिटी होती है कम हो जाती है। मतलब energy is nothing but what, that is the capacity to work, ठीक है। कोई भी कार्य करने के लिए जो चीज हमें चाहिए उसको बोलते हैं एनर्जी। लेकिन एनर्जी हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, एनर्जी का डेफिनेशन हमारे लिए भी है, हमारे बॉडी के लिए भी एनर्जी चाहिए, लेकिन समाज में जितने भी चीजें हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है या फिर जो भी रिसोर्सेस अवेलेबल है, कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिसिटी, एनर्जी, ये सभी चीज हमारे लिए यूजफुल है, ठीक है। अब ये जो एनर्जी है ना, इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है? सबसे पहली बात देखो, आज के डेट में अगर आप इमेजिन कर लो, जैसे मैं अपने ये जो डिजिटल रूम है, मेरा जो सेटअप है, इसमें मैं एक बात बताता हूं आपको। ये आप देख रहे हो पीछे मेरे डिजिटल बोर्ड दिख रहा है आपको, ये भी इलेक्ट्रिसिटी से चल रहा है। मेरे सामने मैं आपके कमेंट्स जब रीड करता हूं, लाइव लेता हूं तभी, अभी तो रिकॉर्डेड जा रहा है, लेकिन मेरे सामने एक स्क्रीन है, ठीक है, बड़ा सा, जिसमें आपके कमेंट्स डिस्प्ले होते हैं। ये भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम है। मेरे ऊपर जस्ट थोड़े दूर पे इधर पे एसी लगा हुआ है, मेरे ऊपर लाइट्स है जो लाइट्स फेंक रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे फैन है, ठीक है, यहाँ पे एक और ट्यूबलाइट लगी हुई है। यानी कि क्या हो रहा है, ये जितने भी चीजें हैं ये एक क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। लेकिन ये अपना क्या कर रहा है, काम कर रहा है, पंखा घूम रहा है, मतलब ये अपना काम कर रहा है, लाइट लाइट एनर्जी फेंक रहा है, ये अपना काम कर रहा है, एसी जो है ठंडी हवाएं फेंक रहा है, ये अपना काम कर रहा है, बोर्ड लिखने में हेल्प कर रहा है और जो भी चीजें है वो कर रहा है, मतलब ये सभी अपना काम कर रहे हैं। लेकिन ये काम करने के लिए इनको क्या लग रही है, एनर्जी। अब इनको कौन सी एनर्जी लग रही है, कौन बताएगा कमेंट में, इनको कौन सी एनर्जी लग रही है बताओ। तो इनको लग रही है इलेक्ट्रिकल एनर्जी। इनको कौन सी एनर्जी लग रही है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। और आज के डेट में आप देखोगे दुनिया में लगभग इतने सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम प्रेजेंट है जो इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं, यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी से चलते हैं। अगर वो नहीं रहेंगे तो हमारी आधी दुनिया लगभग उधर ही थम जाएगी। आप इमेजिन करो, लोकल इलेक्ट्रिक ट्रेन, ठीक है, इलेक्ट्रिक ट्रेन लोकल है, बहुत सारे रेलवे इलेक्ट्रिक ट्रेन है, डीजल वाले बहुत कम हो गए, पहले तो कोयले से चलते थे, वो तो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गए, ठीक है। बहुत सारे चीज इलेक्ट्रिसिटी, लाइट जाती है बैकअप में inverter, that is nothing but the electrical energy produce कर रहा है, करेक्ट, ठीक है। पंखा घूम रहा है, एसी चल रहा है, टीवी चल रहा है, लैपटॉप चल रहा है, कंप्यूटर चल रहा है, ये डिजिटल स्क्रीन चल रहा है, सब इलेक्ट्रिकल एनर्जी। सोचो, इमेजिन करो दोस्तों, तो अगर ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी खत्म हो जाती है, ठीक है, अगर ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी खत्म हो जाती है तो क्या होगा? अब आप बोलेंगे सर ये खत्म भी होता है क्या? यस, खत्म हो सकता है, क्योंकि आज के डेट में जो भी हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज कर रहे थे अब तक और अभी भी जो यूज कर रहे हैं, ये बनाया जाता है। और ऑब्वियसली बिजली जो है वो नेचर से नहीं मिलता है कि हम लोग गए एक कुएं में से मस्त इलेक्ट्रिसिटी बाल्टी भर के निकाल लिया और यूज कर लिया। ये इलेक्ट्रिसिटी को पैदा किया जाता है, ये इलेक्ट्रिसिटी को बनाया जाता है, मैन्युफैक्चर किया जाता है, और इसीलिए आपको पैसा भरना पड़ता है आपके लाइट बिल के ऊपर। बिजली बिल आता है ना इलेक्ट्रिसिटी का, तो electricity is also a form of energy. लेकिन हम बात करेंगे थोड़ी टाइप्स की, तो सबसे पहले जैसे ये बात करूंगा मैं, सॉरी, प्रिलिमिनरी प्राइमरी नीड्स जो होती थी पहले के जमाने में क्या होता था, मैं आपको एक चीज बताता हूं। पहले के जमाने में हमारी जो प्राइमरी नीड्स होती थी वो क्या होती थी दोस्तों? रोटी यानी फूड, कपड़ा यानी क्लोथिंग एंड मकान यानी हाउस, ठीक है। तो फूड, क्लोथिंग और हाउस यानी शेल्टर जिसको बोलते हैं, फूड, क्लोथिंग, शेल्टर, एक डायलॉग तो आपने छठवीं सातवीं में पढ़ा होगा। रोटी, कपड़ा और मकान, ये हमारे लिए बेसिक नीड होती थी एक जमाने में। लेकिन आज के डेट में ये तीनों के अलावा, खाने के लिए रोटी, पहनने के लिए कपड़ा और रहने के लिए मकान के अलावा एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज की जरूरत हमें पड़ेगी और पड़ रही है, वो है दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, वो है दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी। और इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहेगा तो ऑब्वियसली बहुत सारी चीजें नहीं हो पाएगी। आप जो मोबाइल फोन में हमें देखते हो उसको भी चार्ज करते हो ना इलेक्ट्रिसिटी से, आपके घर में प्लग लगा के, तो यार इलेक्ट्रिसिटी से चल रहा है। आप मुझे देख पा रहे हो, मैं रिकॉर्ड कर पा रहा हूँ, कैमरा लगे हुए वो भी बिजली से चल रहा है। तो हर एक चीज इलेक्ट्रिसिटी चल रहा है। इसीलिए हमारे लिए अभी चौथा जो नीड हो गया, बेसिक नीड हो गया, वो इलेक्ट्रिसिटी हो गया। तो electricity is nothing but what, a type of energy. Electricity क्या है? ये भी एक बिजली का एक टाइप है, सॉरी एनर्जी का एक टाइप है, करेक्ट है। लेकिन एनर्जी जो होता है वो क्या होता है? Energy can neither be created and nor be destroyed. समझ में आ रहा है? देखो मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। अब आप बोल रहे होगे ना कि यार सर आपने बोला कि इलेक्ट्रिसिटी एक बेसिक नीड है, इलेक्ट्रिसिटी को बनाना पड़ेगा, लेकिन ये बनता कैसे? तो इलेक्ट्रिसिटी एक एनर्जी का ही क्या है, हिस्सा है, एक एक टाइप का एनर्जी है। लेकिन एनर्जी जो होता है उसको कभी प्रोड्यूस नहीं कोई कर सकता, एनर्जी को कोई कभी प्रोड्यूस नहीं कर सकता, ना ही उसको कोई खत्म कर सकता है। एक डेफिनेशन है law of conservation of energy का, क्या बोलता है वो कि energy can neither be created nor be destroyed but it can be converted from one form to another form. देखो कितना सिंपल सा लैंग्वेज है, याद रख लो। क्या बोलता है देखो, energy can neither be created, मतलब उसको क्रिएट नहीं किया जा सकता, नॉर बी डिस्ट्रॉयड, मतलब उसको डिस्ट्रॉय भी नहीं किया जा सकता, but it can be converted into one form to another form, मतलब एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में उसको कन्वर्ट भले ही किया जा सकता है। जैसे एग्जांपल बताता हूं बताता हूं बताता हूं, मजा आएगा। जैसे हमारे संसार में हवा चलती है, विंड, विंड एनर्जी, पता है आपको विंड एनर्जी, ठीक है। अब वो विंड एनर्जी से क्या होता है ना, जो जो विंड मिल होती है, ये आपने देखा है कि नहीं विंड मिल, अभी वो सब पढ़ेंगे हम लोग आगे जाके। वो विंड मिल घूमती है, और विंड मिल क्यों घूमती है? बिकॉज उसमें रोटर लगा होता है, वो घूमता है जिसके वजह से वो टरबाइन से कनेक्टेड होता है, ठीक है। वो टरबाइन घूमता है एंड उसके बिकॉज ऑफ दैट उसमें एक जनरेटर लगा होता है, ठीक है, उसमें कंडक्टर्स होते हैं, वो बताऊंगा मैं अभी, कॉन्सेप्ट आएगा, टेंशन मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का आएगा, बताऊंगा, थोड़ा सा पेशेंस रखो, पहला लेक्चर है ना, बेसिक जा रहा हूं थोड़ा, ठीक है, मजा आएगा। तो वो घूमता है एंड बिकॉज ऑफ दैट हमें इलेक्ट्रिसिटी मिलती है, करेक्ट। अब एक और एग्जांपल देता हूं, ठीक है। हमारे पास यहां पे पंखा है, अब पंखा किससे चलता है? बिजली से चलता है, समझ में आ रहा है? पंखा किससे चल रहा है? बिजली से चल रहा है। पंखा जब घूम रहा है, ठीक है, हमें हवा मिल रहा है, मतलब इन शॉर्ट आपने इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई किया, ठीक है, आपने इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई किया, पंखा घूमने लगा, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से पंखा घूम रहा है, पंखा एक मैकेनिकल डिवाइस है, तो वो कन्वर्ट किसमें हो गया? घूमने में, यानी मैकेनिकल एनर्जी में। तो electrical energy it's get converted into mechanical energy, mechanical energy गोल गोल घूम रहा है, सोचो मैकेनिकल एनर्जी गोल गोल घूम रहा है, हमें क्या मिल रहा है? हवा।
हमें क्या मिल रहा है? हवा। तो मैकेनिकल एनर्जी कन्वर्ट हो गया किसके अंदर? विंड एनर्जी के अंदर, यानी electrical energy gets converted into mechanical energy, mechanical energy again converted into wind energy. वही विंड संसार में घूम रहा है, चलो पंखे का तो नहीं घूम रहा लेकिन ओरिजिनल तो है, विंड है ना। तो विंड एनर्जी संसार में घूम रहा है, वो वापस से विंड मिल को घुमाएगा, विंड मिल वापस से घूमेगा, वापस से वो टरबाइन घुमाएगा, जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा, फिर वही इलेक्ट्रिसिटी आपके घर में आएगा, वही आपका विंड एनर्जी करेगा। तो इससे एक चीज क्या पता चला कि एनर्जी ना तो बन रहा है ना तो खत्म हो रहा है, बस वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में घूमता ही रह रहा है और ये संसार ऐसे ही चलता रहेगा दोस्तों, कभी खत्म नहीं होगा। और खत्म अगर होने के कगार पे होगा तो यार बहुत सारे साइंटिस्ट इंजीनियर्स बैठे हैं, हम जैसे इंजीनियर भी तो बैठे हैं ना यार, कुछ ना कुछ सोच लेंगे, जुगाड़ पानी लगाएंगे। इंजीनियर्स इसके लिए तो होते हैं यार, संसार खत्म कैसे होने देंगे, ऐसे कैसे। मंगलयान तक खोज कर लिया यार इलॉन मस्क साहेब, बोलते हैं यार अर्थ खत्म हो जाएगा तो मार्स पे चले जाएंगे। <laughs> करेक्ट है, मा, मार्स पे घर बसा के रहेंगे, तो वो तो बहुत दूर की बात सोच लिया उन्होंने, बाद में करेंगे डिस्कस। ठीक है, समझ में आ गया। तो बहुत सारे टाइप्स होती है, electrical energy, mechanical energy, wind energy, tidal energy, ठीक है, thermal energy, there are so many types of energy जो आप लोग पढ़ सकते हो। ठीक है, अब ये इलेक्ट्रिसिटी का कॉन्सेप्ट जो है, electricity is nothing but it is very crucial type of energy, very necessary in order to survive in this particular period. पहले के जमाने में लाइट नहीं हुआ करती थी, सिक्सटीन सेंचुरी, सेवनटीन सेंचुरी, शिवाजी महाराज के टाइम पे, छत्रपति शिवाजी महाराज, अगेन छत्रपति शिवाजी महाराज के टाइम पे लाइट नहीं हुआ करती थी। तो सोचो वो लोग uh, लालटेन दिए जला के ही वो गुजारा करते थे। लेकिन आज के डेट में दो दिन आप बिना लाइट के रह के दिखा दो, मान जाऊंगा। हाँ, स्टार्टिंग में एक दिन मजा आएगा, ना फोन रहेगा आपके पास, ना कुछ रहेगा। जैसे बीच में हुआ था, साइक्लोन आया था, हमारे पूरे वायर्स वगैरह टूट गए थे बीच में, पिछले 2020 या 21 की बात रही होगी, लॉकडाउन का भी समय चल रहा था उस प्रकार शायद, उसके पहले या फिर उसके बाद में मुझे याद नहीं है। दो दिन तक कंटिन्यूस लाइट नहीं थी हमारे शहर में, पूरा वायर वगैरह टूट गया था। तो हमको मजा तो आ रहा था स्टार्टिंग में, लेकिन जब दूसरा दिन बीता तो बहुत बोर होने लगा यार, कुछ नहीं था, कम्युनिकेशन ही लॉस्ट हो गया था, हम एक दूसरे को कॉन्टैक्ट नहीं कर पा रहे थे, ना दोस्तों से ना रिश्तेदारों से, तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है आज के डेट में। इसके लिए इलेक्ट्रिसिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अब ये चैप्टर ग्रीन एनर्जी क्यों पढ़ना है, क्योंकि जब इलेक्ट्रिसिटी बनाने का कुछ जरिया है हमारे पास, ठीक है, जैसे हम लोग कोयला इस्तेमाल करके, अब मैं बताता हूं आपको सिंपल सा, कोयला जला के हम लोग बिजली बनाते हैं। क्या करते हैं, कोयले को जलाते हैं और बिजली बनाते हैं। ठीक है, अब आप उसका प्रोसेस है, थर्मल पावर प्लांट में पढ़ेंगे, इसमें टॉपिक्स बहुत सारे हैं, बहुत बड़ा चैप्टर है, मजा आएगा पढ़ने में, टेंशन मत लेना। समझ में आ रहा है? देखो ध्यान से सुनना, कोयला जलता है, इलेक्ट्रिसिटी बनती है, ये कॉन्सेप्ट है। दूसरा nuclear power plant, nuclear energy, thorium, uranium, ये सब का इस्तेमाल करके इलेक्ट्रिसिटी बनती है। ठीक है, और फिर कुछ ऐसे चीजें होती है जैसे कि सीएनजी वगैरह होता है, नेचुरल गैस बोलते हैं, नेचुरल गैस का यूज करके की जाती है, एनर्जी बनाई जाती है, इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है। लेकिन जस्ट इमेजिन करो कि आपका ये जो नेचुरल गैस है, ये जो कोयला है, और जैसा मैंने आपको बोला कि जो न्यूक्लियर एलिमेंट्स है, ये क्या है, ये कभी ना खत्म होने वाले सोर्स है कि कभी ना कभी खत्म हो सकते हैं। जैसे हम बोलते हैं ना कि यार पेट्रोल जो है वो कभी ना कभी खत्म होगा, उसका जो पेट्रोल क्रूड ऑयल से बनता है, फॉसिल फ्यूल से बनता है, तो वो कभी ना कभी खत्म हो जाएगा। ठीक है, जहां पे भी जितने भी देश में है, शायद आने वाले पचास सौ साल के अंदर खत्म हो जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। तो हम सब इलेक्ट्रिक गाड़ी बना रहे हैं आज के डेट में, आप देखोगे तो ज्यादातर इलेक्ट्रिक गाड़ियां लॉन्च होती जा रही है, अभी आने वाले समय में और लॉन्च होगी। ठीक है, अब जैसे मैंने बोला कि कोयला हो गया, नेचुरल गैस हो गया, न्यूक्लियर पावर प्लांट से, ये सबसे ही हम लोग को क्या मिल रहा है, हम लोग को इलेक्ट्रिसिटी मिल रहा है, यही सबसे इलेक्ट्रिसिटी मिल रहा है। लेकिन हो सकता है कि आने वाले 50-100 साल के अंदर ये जितने भी कोयले बचे हुए हमारे पृथ्वी के ऊपर, हमारे अर्थ के ऊपर बात कर रहा हूं, नेचुरल गैस बचे हुए या फिर न्यूक्लियर एलिमेंट्स, यूरेनियम, थोरियम जो खोद खोद के निकाला जाता है जमीन में से, कहीं मिलते हैं कहीं नहीं मिलते हैं, लेकिन ये खत्म हो गए 50-100 साल के बाद, तो क्या हमारे पृथ्वी से इलेक्ट्रिसिटी गायब हो जाएगा? क्योंकि यार हम तो टोटली इसके ऊपर ही डिपेंडेंट है। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? हम इंसान किसके ऊपर डिपेंडेंट है? कोयला मिलेगा तो कोयले से बिजली बना लेंगे, नेचुरल गैस मिलेगा तो इससे बिजली बना लेंगे, न्यूक्लियर एलिमेंट्स मिलेंगे उससे बिजली बना लेंगे, करेक्ट है? तो हम तो टोटली भैया इसके ऊपर डिपेंडेंट है। लेकिन अगर ये भाई साहब जो अर्थ पे प्रेजेंट है वही गायब हो गए तो हमारा क्या होगा? हमको बिजली कहां से मिलेगा? फिर ऐसा ऐसा करना पड़ेगा, भाई कहां रखा है क्या सामान, ऐसा करना पड़ेगा, करेक्ट है? तो वो ना हो, वो ना हो, इसीलिए scientist and engineers are trying to make some alternative resources. ये रिसोर्सेस है पर ये खत्म हो जाएंगे, ठीक है, ये खत्म हो जाएंगे। तो इसीलिए साइंटिस्ट घुस रही है, किसमें इंटरेस्ट दिखा रही है? Green energy में। Green energy क्या मतलब? Green energy मतलब ऐसा एनर्जी जिससे कोई साइड इफेक्ट भी ना हो, ना पोल्यूशन हो, और ये कभी खत्म ना हो। जैसे एग्जांपल के तौर पे विंड, हवा, हवा जब तक पृथ्वी है तब तक हवा रहेगा, ठीक है। अगर ये खत्म हो गया तो पृथ्वी खत्म हो जाएगी, तब तो हमको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं ना। विंड हो गया, उसके अलावा बताओ वाटर, पानी, जब तक पृथ्वी है पानी तो रहेगा ही ऑब्वियसली। विंड हो गया, वाटर हो गया, सोलार, सोलार यानी सन, जब तक सूरज चांद रहेगा, jrtutorials का नाम रहेगा, ऐसा एक स्लोगन <laughs> बना दो यार, <laughs> ठीक है। तो सन ऑब्वियसली कहीं नहीं जाने वाला, सन तो रहेगा ही, पृथ्वी है तो सन भी रहेगा। तो ये तीन चीज है, और इसके अलावा भी और भी है, लेकिन ये तीन चीज को अगर मैं बेसिक तौर पे कंसीडर करूं तो ये कभी खत्म नहीं हो सकते। अगर ये खत्म हो गए तो इंसानियत भी खत्म हो जाएगी, करेक्ट? तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी इलेक्ट्रिसिटी की। तो हम इस चीज के बदले इस चीज का इस्तेमाल करके बिजली बना सकते हैं। तो साइंटिस्ट लोग ने सक्सेसफुली रिसर्च कर लिया और ये प्रूफ कर दिया और ये मैकेनिज्म बना लिया कि हम हवे का इस्तेमाल करके, पानी का इस्तेमाल करके और धूप का, सन का इस्तेमाल करके भी इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं। और ये प्रोसेस बहुत तेजी से चल रहा है और इसीलिए हम चल चुके हैं एक रास्ते की तरफ जो कि है Green Energy का रास्ता। और धीरे धीरे आने वाले 20, 25, 50 साल के अंदर हम टोटली ग्रीन हो जाएंगे, यानी ये जो पॉल्यूशन क्रिएट करने वाले जो चीजें हैं और खत्म होने वाली जो चीजें हैं वही खत्म कर देंगे हम लोग और हम टोटली सेफ हो जाएंगे, ग्रीन हो जाएंगे, ठीक है। ये इसके ऊपर चीजें चल रही है, ठीक है, समझ में आ गया। और इसीलिए चैप्टर हमें पढ़ना है Green Energy. मजा आ गया पढ़ के, समझ में आ गया। तो आज एक टॉपिक पढ़ेंगे जिसमें हम लोग बात करेंगे कि इलेक्ट्रिसिटी को कैसे बनाया जाता है बेसिक तौर पे। फिर अगले लेक्चर से हम लोग thermal power plant, nuclear power plant, ये सभी चीज जो है पावर प्लांट्स वो डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी, यानी बिजली बनता कैसे, ठीक है। अब बिजली बनाने के लिए कुछ प्रोसेस की जरूरत होती है, किसी चीज की भी जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले अगर मैं बात करने की कोशिश करूं, देखो ध्यान से सुनना ये बात, Most of the electric power plants, मतलब बिजली बनाने के लिए इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स होते हैं, ठीक है, जैसे थर्मल पावर प्लांट होता है, न्यूक्लियर पावर प्लांट होता है, नेचुरल गैस पावर प्लांट होता है। अभी मैं बोईसर में रहता हूँ, बोईसर के जस्ट दो स्टेशन बगल में दहानू है। आप में से कई सारे लोग जानते होंगे दहानू रोड, जो कि मुंबई लोकल का सबसे लास्ट स्टॉप है, ठीक है। तो दहानू रोड जो है ना, वहां पे एक थर्मल पावर प्लांट है। दहानू रोड में एक थर्मल पावर प्लांट है जहां पे मैं गया हूं, ठीक है, national thermal power plant, NTPC बोलते हैं उसको। वहां पे कोयला जला के बनाया जाता है और उसका प्रोसेस हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। थर्मल पावर प्लांट पूरा बताऊंगा मैं आपको, ध्यान से सुनना, ठीक है। लेकिन वो मैं गया हूं, मैं इंजीनियरिंग जब कर रहा था तो हमारा प्रोजेक्ट चल रहा था, तो हम लोग ने देखा था कि कैसे बनता है। We know, I know each and every process. दूसरा है, जो मैं रहता हूं बोईसर शहर में, बोईसर शहर से लगभग आठ नौ किलोमीटर दूर एक न्यूक्लियर पावर प्लांट भी है, जिसको एनपीसीआईएल के नाम से जाना जाता है, न्यूक्लियर पावर प्लांट कॉर्पोरेशन, ऐसे कुछ तो है, nuclear power corporation India limited से फुल फॉर्म है, आप सर्च कर लेना, ठीक है। तो एनपीसीआईएल जिसकी कॉलोनीज भी है यहाँ पे, टैप्स है, ठीक है, तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन, इस प्रकार के कॉलोनीज भी है, ठीक है। तो वहां पे न्यूक्लियर एलिमेंट्स का इस्तेमाल करके न्यूक्लियर एनर्जी बनाया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी पैदा की जाती है। तो सोचो यार कितना मतलब लकी हूं मैं कि मेरे आसपास लगभग दस बारह किलोमीटर के अंदर ही अंदर दो दो चीजें प्रेजेंट है जो इलेक्ट्रिसिटी बनाती है। लेकिन रिस्की भी है, वो बाद में बताऊंगा क्यों रिस्की है, ठीक है। चलो, तो जैसे मैंने बोला कि बहुत सारे जो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स होते हैं वो based on the principle of electromagnetic induction. तो पहले वो हम लोग बाद में समझेंगे कि ये जो पावर प्लांट है वो करता क्या है, लेकिन पहले उसके पहले ये समझना पड़ेगा कि बिजली बनता कैसे, बेसिक रूल क्या है उसका, ठीक है। तो बेसिक रूल ये है कि जो मेन प्रिंसिपल है कोई भी इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने का, वो है दोस्तों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब क्या होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जो कि माइकल फैराडे एक साइंटिस्ट थे, उनके द्वारा इन्वेंट किया गया था। तो अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल, ये जो प्रिंसिपल है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का, ये क्या बोलता है कि whenever magnetic field around a conductor changes, आपको मैग्नेटिक फील्ड पता ही है, आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा है, मतलब ऑब्वियसली फर्स्ट पार्ट में पढ़ा है आपके फोर्थ चैप्टर में, ये मैंने पढ़ा चुका हूं, और अभी जो नया बैच है उसमें भी फोर्थ चैप्टर, उम्मीद करता हूं संजीव सर लेने वाले, मैंने उनको बोला कि संजीव सर आप ले लो, बच्चे और खुश हो जाएंगे, ठीक है, कि मेरे सर, मेरा तो पढ़ चुके हो आप लोग, ठीक है, संजीव सर से भी पढ़ लो और मजा आएगा आप लोग को, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल के आधार पर क्या बोलता है कि जब भी कोई मैग्नेटिक फील्ड कंडक्टर के अकॉर्डिंगली चेंज होता है, कंडक्टर मतलब जिसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास हो सके, तो जब वो चेंज होता है तो एक पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है उस कंडक्टर के अकॉर्डिंगली। और ये जो फील्ड होता है ना around a conductor can be change in two ways, दो तरीके से उसको किया जा सकता है। या तो अगर एक कंडक्टर स्टेशनरी है, समझ लो ये कंडक्टर है, ये कंडक्टर है, ये स्टेशनरी है, ये अपने जगह पे रुका हुआ है और जो मैग्नेट है वो रोटेट कर रहा है, यानी कि इस कंडक्टर के अकॉर्डिंगली मैग्नेट जो है वो रोटेट कर रहा है। जैसे ही वो इलेक्ट्रो सॉरी ये कंडक्टर के अराउंड में जो मैग्नेट है वो रोटेट होगा तो क्या प्रोड्यूस होगा, दैट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म प्रोड्यूस होगा वहां पे, ठीक है। तो क्या प्रोड्यूस होगा, the field around the conductor changes, और if a magnet is stationary. अब इसका उल्टा भी चलेगा कि मैग्नेट पहले कंडक्टर स्टेशनरी था, अब मैं मैग्नेट को स्टेशनरी रखता हूं और कंडक्टर को गोल गोल घुमा रहा हूं, उसके अराउंड में घुमा रहा हूं, तो उस केस में भी क्या हो जाएगा, जब वो मूव होगा तो भी वहां पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो प्रोड्यूस होगा कंडक्टर के एक्सचेंज के अकॉर्डिंगली, ठीक है। एंड दस दोनों ही केस में आप देखोगे तो एक पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो क्रिएट हो रहा है। एंड जब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा ऑब्वियसली कंडक्टर के अक्रॉस में, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि वो इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर रहा होता है। और ये the electrical power generating machine, मतलब जो मशीन ये इलेक्ट्रिक पावर को बनाती है, इलेक्ट्रिक पावर को जनरेट करती है, इस प्रिंसिपल के आधार पे, इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो इंडक्शन है इस प्रिंसिपल के आधार पे जो बनाती है, उसी को बोलते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिक जनरेटर। ये तो आप जानते ही हैं इलेक्ट्रिक जनरेटर। तो इलेक्ट्रिक जनरेटर में एक्चुअल में हो क्या रहा है, मतलब इलेक्ट्रिक जनरेटर में क्या होता है बेसिक तौर पे कि एक मैग्नेट है और एक कंडक्टर है, और दोनों जब एक दूसरे के अराउंड में घूमते हैं, एक स्टेशनरी रहेगा दूसरा घूमेगा, या तो दूसरा स्टेशनरी रहेगा पहला वाला घूमेगा। तो जब वो दोनों एक दूसरे के अराउंड में घूमते हैं तो एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, and that potential difference that is nothing but आपको बिजली पैदा करके देता है, यानी इलेक्ट्रिसिटी पैदा करके देता है। This is the flow chart जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद भी रख सकते हो। क्या बोल रहा है फ्लो चार्ट, समझो इसको, समझो क्या बोल रहा है कि proper energy source to run turbine. अब होता क्या है ना कि इलेक्ट्रिक जनरेटर के अंदर भी अगर आप देखोगे, ठीक है, तो इलेक्ट्रिक जनरेटर के अंदर जैसे मैंने बोला कंडक्टर है और आपका मैग्नेट्स है वो जो रोटेट कर रहे हैं। लेकिन ना मैं आपको एक चीज बता दूं कि कभी भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी अगर आपको प्रोड्यूस करना है तो उसके लिए आपको क्या लगेगा, जनरेटर लगेगा, जो कि ये वाला है। लेकिन वो जनरेटर जो होता है ना, उसमें मैंने क्या बोला कि एक कंडक्टर है और कंडक्टर के अराउंड में मैग्नेटिक फील्ड घूम रहा है, सॉरी मैग्नेट घूम रहा है, या तो मैग्नेट है उसके अराउंड में कंडक्टर घूम रहा है। तो वो जो घूम रहा है ना उसको घुमाएगा कौन, अपने हाथ से घुमाओगे क्या? <laughs> नहीं ना। तो उसको घुमाने के लिए हमें चाहिए रहता है एक मशीन जिसका नाम है दोस्तों टरबाइन, जो कि ऐसा दिखता है। ये जो है ना, ये आप देख पा रहे हो, ये टरबाइन है जिसमें ब्लेड्स लगे होते हैं। अब ये टरबाइन अलग अलग टाइप के होते हैं, स्टीम टरबाइन होता है, गैस टरबाइन होता है, वाटर टरबाइन होता है, ठीक है ना, और भी ऐसे कई सारे प्रकार के टरबाइन होते हैं। तो ये टरबाइन जो होता है ना, इस प्रकार का शेप रहता है जिसमें ऐसे ब्लेड्स लगे होते हैं, जिसके ऊपर कोई भी चीज का प्रेशर से अगर वो टकराएगा तो ये गोल गोल घूमने लगेगा, एंड जब वो गोल गोल घूमने लगेगा तो जनरेटर के अंदर का जो कंडक्टर है और ये मैग्नेट्स है वो एक दूसरे के अक्रॉस में घूमने लगेंगे, एंड जैसे ही वो घूमने लगेंगे तो बिजली पैदा होगा। ठीक है, वापस से बैकवर्ड जा रहा हूं। इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए चाहिए जनरेटर, और जनरेटर को घुमाने के लिए यानी उसके अंदर के जो मैग्नेट्स और कंडक्टर के अक्रॉस में घुमाने के लिए चाहिए टरबाइन। लेकिन टरबाइन को भी तो कोई घुमाना माँगता है भाई। ये टरबाइन जो है, ये जो टरबाइन दिख रही है आपको, ये टरबाइन को भी कुछ तो ऐसा फोर्स मारना चाहिए ना उसके ब्लेड्स पे, उसके ब्लेड्स पे कुछ तो टकराना चाहिए, तभी तो ये गोल गोल घूमेगा। तो ऐसा क्या चीज टकराएगा उसके ऊपर, तो उसको टकराने के लिए हमें चाहिए प्रॉपर एनर्जी सोर्स, कुछ तो ऐसा एनर्जी सोर्स चाहिए ताकि टरबाइन जो है वो रन हो सके। समझ में आ रहा है? मतलब इन शॉर्ट अगर मैं एकदम कंक्लूड करूं सिंपल तरीके से इलेक्ट्रिसिटी कैसे बनेगा कि कुछ ऐसा चीज चाहिए जो टरबाइन को घुमाए, टरबाइन घूमेगा तो जनरेटर के अंदर कंडक्टर और मैग्नेट्स आपस में घूमेंगे, एंड जैसे ही वो घूमेगा इलेक्ट्रिसिटी बन जाएगा। सिंपल सी बात है। तो ये जो प्रॉपर एनर्जी सोर्स है वो अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। जैसे मैंने बोला क्या हो सकता है सोर्स, या तो कोयला जला लो, ठीक है, जिससे पानी गर्म होगा और पानी टरबाइन पे टकराएगा और टरबाइन घूमेगा। या तो न्यूक्लियर पावर प्लांट का इस्तेमाल कर लो जिसमें आपका न्यूक्लियर एलिमेंट्स इस्तेमाल होगा, या तो नेचुरल गैस का इस्तेमाल करो, तो ये चेंज होता रहेगा। लेकिन बाकी ये जो टरबाइन जनरेटर इलेक्ट्रिकल एनर्जी है ये प्रोसेस सेम रहेगा हर किसी केस में। तो ये क्या है, that is the flow chart is showing generation of the electricity, ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ये आपको याद रखना है, करेक्ट है। मुझे लगता है इससे बेहतरीन तरीके से यार, मतलब मेरा भी इसके पहले का जो हमने रिकॉर्ड किए हैं पिछले साल वाले, इतना बेहतरीन नहीं होगा आज तो, मतलब फुल बेहतरीन तरीके से मैं आज खुश हो रहा हूं अंदर से कि यार आज बहुत अच्छा लेक्चर निकल रहा है मेरे मुंह से, मजा आ गया होगा आपको पढ़ के, ठीक है। पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब देखो अभी खत्म नहीं हुआ है। अब यहां पे देखो कि जो जनरेटर्स होते हैं बड़े बड़े, ये जो लार्ज जनरेटर्स होते हैं, समझो इसको, large generators are use in commercial power generation plant. Commercial मतलब क्या आप अपने घर में बिजली पैदा कर सकते हो? कर भी सकते हो अगर दिमाग है, साइंटिस्ट हो, कर सकते हो, लेकिन वो इलीगल माना जाएगा बिकॉज वो गवर्नमेंट ऑथोराइज होती है, गवर्नमेंट के अंडर में जाता है वो चीज, ठीक है। तो there are so many power generation plants present in India. जैसे मैंने बोला मेरे आसपास ही दो है, एक न्यूक्लियर है और एक थर्मल है, मेरे 10-15 किलोमीटर के अंदर ही मैं जहां पे रहता हूं, ठीक है। तो वो भी गवर्नमेंट के अंडर में है, गवर्नमेंट चला रही है, उसको भी कोई गवर्नमेंट चला रही है। हो सकता है गवर्नमेंट ने अगर बेच दिया हो तो वो प्राइवेट कोई बड़ा ओनर है, अंबानी अडानी, और अंबानी अडानी का ही है वो, <laughs> ठीक है, तो वो लोग चलाते हैं, ठीक है। तो turbine is used to rotate the magnet. जैसे मैंने बोला टरबाइन क्या करता है, मैग्नेट को रोटेट करता है जनरेटर के अंदर। टरबाइन के अंदर ब्लेड्स होता है, ये आप देख पा रहे हो, ये आपका ब्लेड्स है, ये ब्लेड्स है, इस प्रकार से ब्लेड्स होते हैं। Turbine it rotates because of the kinetic energy of the flow. जो भी फ्लो आएगा, पानी आ रहा है तो पानी, भाप आ रहा है तो स्टीम आ रहा है तो स्टीम, जो भी आ रहा है उससे उसको घुमाएगा, जिसके वजह से टरबाइन घूमेगा, टरबाइन घूमेगा जनरेटर घूमेगा, जनरेटर घूमेगा तो बिजली पैदा होगा, ठीक है, समझ में आ गया। And thus the magnet in the electric generator starts rotating and the electric energy is produced. तो ये इस प्रकार से अरेंजमेंट होता है, ठीक है। ये आप देख पा रहे हो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इस प्रकार से प्रोड्यूस हो रहा है। दैट इज, ये क्या है, लाइन ऑफ फ्लक्स देखो दिख रहा है, this is nothing but the rotating magnetic field. ये आपका क्या है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, समझ में आ रहा है। That is this is the conductor, this is the magnet. तो ये मैग्नेट स्टिफ है अपनी जगह पे, कंडक्टर रोटेट हो रहा है बार बार, तो ये क्या प्रोड्यूस कर रहा है, that is the line of flux produce कर रहा है। ये वोल्ट मीटर से रिकॉर्ड भी कर सकते हो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इस प्रकार प्रोड्यूस हो रहा है, समझ में आ गया। तो इसी तरीके से बिजली को बनाया जाता है। अब बिजली बनाने के जो प्रोसेस है, थर्मल वाला, न्यूक्लियर वाला, नेचुरल गैस वाला और उसके बाद ग्रीन एनर्जी वाला, वो सभी चीज हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर्स में। बहुत सारे लेक्चर्स अभी पढ़ना बाकी है, बहुत मजेदार होगा और आप लोग बस देखते जाना कि यार ये चैप्टर कितना मजेदार है। With in four to five lecture इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। आप लोग बने रहना हमारे साथ, प्यार दिखाते रहना। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूं। Thank you so much guys for watching this video. ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.